नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से एक नए जॉब डिटेल के साथ। बहुत ज़्यादा वायरल पीडीएफ है ये, ठीक है। और इसके अंदर आपका कैसे सिलेक्शन हो रहा है, कैसे सिलेक्शन होगा, कैसी नौकरी है, सभी कुछ बताएंगे। जैसा कि मैं आपको शुरू से बताता आ रहा हूँ, बशर्ते आपकी एक लाइक काफ़ी हमें मोटिवेट करती है ताकि हम फ्यूचर में भी वीडियोस आपके लिए करते रहें, वो भी जेन्युइन वाली, ठीक है। तो बिना देर किए हुए चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके स्क्रीन पे जैसा कि दिख रहा होगा कि शिक्षा विभाग मध्याह्न भोजन योजना निदेशालय के तरफ से ये vacancy है। और ये vacancy, सबसे पहला क्वेश्चन आपके माइंड में आ रहा होगा कि क्या ये एक परमानेंट vacancy है या प्राइवेट है। तो ये पोस्ट कौन सा है पहले वो देख लीजिए। जिला मध्याह्न भोजन कार्यालय हेतु MTS की नियुक्ति के संबंध में मल्टीटास्किंग स्टाफ, Bihar के सभी विद्यालयों के अंदर मल्टीटास्किंग स्टाफ की पोस्ट के लिए ये बताई जा रही है vacancy. और ये एक प्राइवेट तौर पे ये जो कंपनियों का लिस्ट आपको दिख रहा है, इन्हीं कंपनियों के द्वारा विद्यालयों में प्रोवाइड कराए जाने वाले हैं, ठीक है। तो ये सबसे पहले माइंड में आपके निकल से निकल गया होगा कि ये कोई सरकारी नौकरी नहीं है और ना ही ये एक संविदा वाली नौकरी है। ये जस्ट फॉर फ्रेंड्स एक प्राइवेट नौकरी है, एक आ, मतलब कि आपको थर्ड पार्टी कंपनी, जो ये कंपनियां आपके स्क्रीन पे दिख रही हैं, इनके द्वारा आपको बस कॉन्ट्रैक्ट के तौर पे तीन साल तक के लिए रखा जाता है। और उसमें भी फ्रेंड्स आपको ग्यारह महीने के बाद, हर ग्यारह महीने के बाद रिन्यूअल होता है, ठीक है। रिन्यूअल का क्या मतलब है पहले ये समझ लीजिए कि अगर ग्यारह महीने आप यहाँ पे काम कर लेते हैं और उनको लगता है कि आप यहाँ पे आगे भी काम करने के लिए एलिजिबल हैं, इन कंपनियों को लगता है जिनके अंदर आपकी यहाँ पे सिलेक्शन होने वाली है किसी भी ज़िले के अंदर, क्योंकि ये हर एक ज़िले के अंदर जितने स्कूल हैं सभी में नियुक्ति होनी है। अच्छे से चीज़ों को समझ लीजिएगा, ठीक है। ग्यारह महीने के बाद अगर लगता है कि अगर आप आगे भी काम कर सकते हैं तो ये लोग आपको आगे रख सकते हैं और इनकी ही मर्जी है कि ये आपको कभी भी निकाल सकते हैं इस नौकरी से, ठीक है। हो सकता है कि बहुत सारे कैंडिडेट, क्योंकि मैंने बहुत सारे कैंडिडेट ने मेल किया है, बहुत सारे कैंडिडेट ने मुझे कमेंट किया है कि मेरे से एक दशमलव छः लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, ढाई लाख, एक लाख पचास हज़ार, साठ हज़ार, मतलब इतने पैसों का डिमांड किया गया है। कुछ लोगों का कहना है कि नौकरी के बाद डिमांड किया गया है, कुछ लोगों का कहना है कि आ, मतलब कि मैंने पैसे दे भी दिए हैं। बहुत सारे लोगों के पैसे फंस भी गए हैं, वो बहुत परेशान भी हैं और बहुत सारे लोगों का पैसा हमने पहले से ही बचाया हुआ है, क्योंकि हम लोग शुरू से ही आपको किसी भी प्रकार के फर्जीवाड़े से बचाते हैं। तो इस बात पे एक लाइक तो ज़रूर करिएगा ताकि आप आपके लिए हम ऐसे ही काम करते रहें, ठीक है। तो ग्यारह महीने के बाद जैसे कि उनको लगता है कि इनको बढ़ा देना चाहिए, तो तीन साल तक ये आपको इस योजना के थ्रू आपको MTS के पोस्ट पे काम करवाने के लिए यहाँ पे ये लोग रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्वालिफिकेशन आपकी टेंथ क्लास पास होनी चाहिए ओनली, बस टेंथ क्लास अगर आप पास हैं तो आप एलिजिबल हैं इस पोस्ट के लिए, ठीक है। अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे सिलेक्शन ये लोग कैसे कर रहे हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे तो ये टेंडर निकल गया, इन कंपनी जिसका भी आपको नाम यहाँ दिख रहा है, मैंने सारे कंपनियों का फ़ोन नंबर के साथ पहले भी वीडियो बना रखी है और telegram channel में लिस्ट भी डाला हुआ है, आप जाके वहाँ से डाउनलोड करके कॉल भी कर सकते हैं। और जो कंपनी दिख रही है आप गूगल पे सर्च करके आप वहाँ से उनका नंबर निकाल के ऑफिस जाके खुद भी बात कर सकते हैं। और इतना भी नहीं करना है फ्रेंड्स तो आपको क्या करना है कि शिक्षा विभाग में जाना है, ये वाला पीडीएफ जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में लगा दिया है वहाँ से डाउनलोड करना है और आप शिक्षा विभाग में जाइए और पता करिए कि आपके डिस्ट्रिक्ट के अंदर किस कंपनी को यहाँ पे टेंडर मिला है और कैसे हम इस में ज्वाइन कर सकते हैं, मतलब हमारी नौकरी यहाँ पे कैसे लग सकती है, ठीक है। तो अगर आप सही जगह पे जाएंगे, सही लोगों से बात करेंगे तो आपको वो सही रास्ता बताएंगे। लेकिन हो सकता है कि आपको एजेंट के थ्रू भी पता लगा हो कि भैया इतना पैसा दो तभी आपका सिलेक्शन होगा, तो आपको आंख मूंद कर भरोसा नहीं कर लेना है। बहुत सारे ऐसे एजेंट हैं फर्जीवाड़े के तौर पे आपसे पैसे लेके वो कब भाग जाएंगे या फिर आपसे कुछ पैसे ले लेंगे, जैसे कि पाँच हज़ार दस हज़ार स्टार्टिंग में कि आपका मैं काम कराने जा रहा हूँ और आपके पैसे वो पाँच हज़ार दस हज़ार फिर वापस नहीं मिलने वाले हैं। और वही पाँच हज़ार दस हज़ार उनके लिए बहुत ज़्यादा अमाउंट हो जाता है। मान के चलिए सौ लोगों से उन्होंने पाँच हज़ार रुपये लेते हैं तो आपको पता चल गया होगा कि उनके पास कितना पैसा हो जाएगा। अगर वो सौ लोगों से केवल पाँच ही हज़ार लेते हैं तो आप समझ जाइए कि लगभग पाँच लाख रुपए वो लोग अर्न कर लेंगे, ठीक है। तो ऐसे ही इनका धंधा चल रहा है। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स यहाँ पे कि बहुत अच्छे से आपको शिक्षा विभाग में जाना है और वहाँ पे किसी अधिकारी से बात करना है इस पीडीएफ पर दिखा के, नहीं तो जो कंपनी का नाम आपको स्क्रीन पे दिख रहा है वहाँ पे आप कांटेक्ट करिए गूगल पे या फिर हमारे टेलीग्राम से इनका नंबर निकाल के आप डायरेक्ट बात कर सकते हैं। अब चलिए लेटर में क्या लिखा है पहले वो मैं समझा देता हूँ कि जिला मध्यान्ह भोजन हेतु कार्यालय एमटीएस की नियुक्ति के संबंध में अपर सचिव के कार्यालय में पत्रांक इतना चौबीस सात उपयुक्त प्रासंगिक विषय के संबंध में सूचित करना है कि सचिव सह निदेशक के कार्यालय पत्रांक इतना के साथ संलग्न चयनित संस्था एवं निर्धारित दर पर मानव बल एमटीएस से की सेवा प्राप्त करने का निर्णय लिया गया है। उक्त निर्णय के आलोक में अपर सचिव सह निदेशक के कार्यालय में पत्रांक दिनांक इतना चौबीस द्वारा आप सभी को जिला आवंटित किया जाता है। तो ठीक है, जिला आवंटित किसको किया गया है, ऊपर जो कंपनियों का नाम है उनको, ठीक है। पहले अभी और यहाँ पे देखिए आगे क्या लिखा हुआ है कि उक्त उक्त के संबंध में निर्देश किया जाता है कि आवंटित जिलों के आधार पर आवंटित जिला हेतु एक वर्ष के लिए एक एक एमटीएस की सेवा उपलब्ध कराने हेतु आपकी संस्था द्वारा निदेशालय में पत्राचार एवं विधिक कार्यों को एमओयू करने की अधिकृत व्यक्ति की विवरणी, संस्था सहमति पत्र, निर्धारित राशि की बैंक गारंटी एवं चयनित एक एक एमटीएस की विवरणी दिनांक 26 आठ तक उपलब्ध कराना सुनिश्चित करेंगे। यदि आपकी संस्था के पास एमटीएस पद के हेतु अभ्यर्थियों की सूचना नहीं है, सूची नहीं है, तो इसकी भी सूची आपको निर्धारित करनी पड़ेगी पहले से। प्रति उत्तर नहीं देने पर सेवा प्रदाता के संबंध में माना जाएगा कि आपके पास एमटीएस अभ्यर्थियों की सूची नहीं है और आपके लिए आवंटित जिलों में एमटीएस अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं कराने की दशा में निर्देशानुसार अन्य संस्था को कार्य आवंटित किया जाएगा। तो जिस जिले को काम मिला हुआ है उनके लिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक छोटा सा फॉर्म दिया हुआ है कि उनको भर के देना है और कैंडिडेट को कौन सा फॉर्म भर के देना है वो भी नीचे यहाँ पे दिया हुआ है। आपके लिए कौन सा एप्लीकेशन फॉर्म भर के आप लोग की वो जो एजेंसी के थ्रू आपका जो चयन होगा तो एजेंसी आपसे यही वाला फॉर्म भरवाने वाली है, लेकिन आप लोगों को पता ही नहीं चला होगा। सबसे बड़ी बात है कि इस टाइप की जो वैकेंसियाँ आ रही हैं, अब बहुत बड़ा इसमें घपला हो रहा है, घोटाला हो रहा है। आप सभी को क्या करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा सचेत रहना है, वीडियो को शेयर करना है कि ताकि ये सारी चीज़ें रुक जाएँ। आ, सरकार के पास खुद ही बेल्ट्रॉन जैसी एजेंसियां हैं जो कि यहाँ पे मानव बल प्रोवाइड कराती हैं। ऐसी स्थिति में भी इस प्रकार के टेंडर्स निकाल के इन कंपनियों को देना जो कि फ्रेंड्स बिना किसी सूचना के यहाँ पे चयन कर, करने का प्रक्रिया चालू कर दे रही है और डेट ख़त्म होने के बाद भी कैंडिडेट से पैसे ले ले के ये लोग मतलब ठगी कर रहे हैं। ये नहीं अगर कर रहे हैं तो इनके नाम पे जो एजेंट्स हैं वो लोग कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे में बहुत सारे लोगों का आर्थिक नुकसान हुआ है। तो सरकार से हमारी यही रिक्वेस्ट है, विनती है कि ऐसी चीज़ों को प्लीज़ स्टॉप करें, रोकें, ताकि छात्रों को बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। एक तो उन्हें ये नहीं समझ में आ रहा होगा कि हम इसमें आवेदन कैसे करें, हमारे यहाँ पे नौकरी कैसे होगी। ऊपर से जो एजेंट्स हैं वो लगातार यहाँ पे पैसों के लिए डिमांड कर रहे हैं, डेढ़ लाख दो लाख, और ऐसे में बहुत सारे छात्रों का आर्थिक नुकसान हो भी गया है। तो प्लीज़ ऐसी चीज़ों को रोकें। और आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि पहले खुद ही जाके शिक्षा विभाग में अच्छे से क्वेरी करें, नोटिफिकेशन दिखाएं। अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आप निदेशालय में भी जा सकते हैं, रजिस्ट्रेशन जहाँ पे आपका होता है, जहाँ पे आप लोग नियोजन करवाते हैं, वहाँ पे भी जाके पता कर सकते हैं कि इस प्रकार की जो नियुक्ति है वो हमारा सिलेक्शन कैसे होगा। वैसे तो फ्रेंड्स इन लोगों को अखबार में भी पब्लिक करना चाहिए कि आपका जो इंटरव्यू डेट है वो कब है एमटीएस के लिए, क्योंकि ठीक इसी प्रकार डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए कुछ दिन पहले किया तो गया था, लेकिन उसमें भी बड़े पैमाने पे धांधली निकल के सामने आ रही है। लोग पैसों के डिमांड कर रहे हैं, डेढ़ लाख दो लाख दो, और आपका यहाँ पे चयन हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आपको मैं पहले ही बता दूँ कि यहाँ पे स्पष्ट लिखा हुआ है कि ये एक साल की नौकरी है और एक साल के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे फिर से इन लोगों का जो कॉन्ट्रैक्ट है हो सकता है कि वो बढ़ाया जाए और हो सकता है कि ना भी बढ़ाया जाए। तो ऐसे में आप लोग को पैसे देने बिल्कुल भी जायज़ नहीं है। तो मुझे सचेत करना था आपको इस वीडियो के माध्यम से, और लोगों को ज़रूर आप लोग वीडियो शेयर कर दीजिएगा ताकि उनके भी आर्थिक नुकसान होने से बच जाए। और क्योंकि मुझे पता है कि मिडिल क्लास या फिर जो लोअर फैमिली है वही लोग इस वैकेंसी को भरने वाले हैं, और ऐसे में उनके लिए दस हज़ार क्या सॉरी एक लाख क्या, उनके लिए पाँच हज़ार रुपये भी बहुत ज़्यादा होते हैं। तो प्लीज़ अपने पैसों को सुरक्षित रखिए। और मैं आपको समय समय पे बहुत अच्छी अच्छी वैकेंसियाँ भी बताता हूँ। telegram channel में जुड़ जाइएगा, डेली बेसिस पे बहुत सारी वैकेंसियाँ, भले ही सीट कम ज़्यादा रहती हैं लेकिन अपडेट करते रहते हैं। आप लोग अपनी किस्मत वहाँ आजमाएँ और जल्दी से जल्दी सफल हो जाए। बहुत सारे छात्रों का चयन हो गया है, बात करके उनसे अच्छा लगता है, हमारी वीडियोस देख के उन लोगों को सफलता मिली है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको भी जल्द से जल्द नौकरी मिल जाएगी। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।